मैं दीपक कुमार सिन, आज आप लोग के सामने पंजाब नेसल पैंग के जुड़े होए योजना के बारे में जरकारी देने जा रहा हूँ है। आप देख सकते हैं कि हम लोग अपने संस्थास संजीनी विकास फॉंडेशन के माध्यम से प्येम जेजे गुए पधान मंत्री जीएंज योजना का लाव लेने के लिए लोगों को प्रवित करते रहते हैं। इसका फाइदा ये होता है कि अगर आपके परिवार में जिस ब्यक्ति के नाम से प्येम जेजे विवा योजना का नमंत्र हो जाता है। उस ब्यक्ति की अगर किसी भी कारण से ब्रिक्ति होती है तो उसके मौंगनी को दो लाख रुपए का चेख पंजाम नेसल बैंक के द्वारा दिया जाता है। जो आप लोग देख रहे हैं आपके छेटर के ही हरिया गरवां के रहने वाले हैं। चतेंदर पस्वान जी इनके पत्नी को हमारे पंजाम नेसल बैंक में हमारे बीसी जो तेलहरा में सेंटर चलाते हैं धिर कुमार जी उनके द्वारा इनके पत्नी को प्यम जेजे ब्याई में नमालकन किया गया था। और नमालकन करने के कुछ दिनों के बाद चतेंदर पस्वान जी की पत्नी जो की हडिया गरां के रहने वाले थे उनका नीधन हो गया। तो हमारे पंजाब नेसल बैंक के तरफ से हमारे संस्ता संजीनी विकाज फॉंडेशन के द्वारा जो जागरुपता कारकरम चलाया गया था। उस कारकरम के तहट सेतेंदर पस्वान जी जो कि आपके सौन्मे वीडियो में दिख रहे हैं इनको हमारे पी एंबी के तरफ से पीम जेजे बुआई का लाब इनको दो लाख रुपए का चे इनको मिला। तो मैं दीपक कुमार सिंग संजीवनी विकाज फांडेशन का दिश्किक सुपर्वाइजर हूए आप लोगों को ये उतना देते हुए ये जनकारी देते हुए मुझे बहुत खुसी हो रही है कि हमारे छेतर में मात्र 436 रुपए लगा कर पीम जेजे बुआई में नमांक हो जाती है तो बहुत सारा नुक्सान ढर पड़ता है उसके साथ बहुत सारे खर्चब होते हैं तो दो अलाख रुपए अगर किसी परीवार में जाता है मात्र 436 रुपए-क एक बार साल में कटता है, उस्य बार तो बहुत ही स्वयोग की रासी मिलती है, तो मैं आप लोग को यही कहूँगा, यह आपके जितने भी चाहने वाले हैं, जिसने भी जानने वाले लोग हैं, रूलो को PMJJBY इस किम में नमांकान अवस्य करवाएं, ताकि आने वाले मुसीब से आपको लड़ने में सहाथा प्राप्त हो, जहीं दोख्तों,